नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Nazar Har Ek share में। तो आज मैं फिर से एक वीडियो लेकर आ गई हूँ। एक मेरा अभी वीडियो अपलोड हुआ है, वो भी आप चेक कर लें कि मार्केट में क्रैश होने के क्या कारण थे। तो आप एक देख पा रहे होंगे, इससे आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो अभी मैं जो वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ, इसमें मैं आपको कुछ चीज़ें ऐसी क्लियर कर दूँगी, जो कुछ तीन चार टिप्स दूँगी जिनसे हम ये पता कर पाएंगे कि अभी जो मार्केट चल रहा है, मतलब मार्केट में जो डाउन फ्लो आया है या MARKET CRASH हुआ है, जिन भी वजह से हुआ हो, उससे हमें मतलब नहीं है। मतलब अब हमको इससे है कि जो हमारी पोजीशन लगी हुई हैं, आगे हम मार्केट में क्या कर सकते हैं। Because retail investors जो रहते हैं उनको काफ़ी सारा नुकसान हो जाता है दोस्तों। मार्केट थोड़ा भी मोमेंटम डाउन लेता है तो ही उनको इतना लॉस हो जाता है, इतना नुकसान हो जाता है। तो अभी तो मार्केट ने हड़कंप मचा दी है। मार्केट में इतना ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर्स का लॉस चल रहा होगा कि क्या बोलूँ मैं। आप सभी जानते होंगे, इनमें आप सभी वीडियो भी सुन रहे होंगे मेरे, तो आप आपको मालूम भी है कि एकदम से मार्केट में डाउन फ्लो आना किसी भी इन्वेस्टर को हिला सकता है, because उनका कैपिटल इतना ज़्यादा यूज़ हुआ रहता है Stock Market में कि वह बहुत ज़्यादा इस चीज़ के लिए परेशान रहते हैं। लेकिन अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आप सभी को कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगी ताकि आपको एक सॉलिड आइडिया हो जाए कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करना भी चाहते हैं तो कुछ चार, तीन चार चीज़ें ऐसी बताऊंगी जिससे आप पता कर पाएंगे कि उस स्टॉक में हमको कुछ मोमेंटम दिखेगा कि नहीं, क्योंकि आगे मार्केट क्या रहने वाला है ये हम नहीं कह सकते, क्योंकि जिस तरीके से आज मार्केट टूटा है वापस से रिकवरी लेगा या नहीं लेगा, कल मंडे मार्केट कैसे ओपन होगा, मंडे मार्केट में क्या वर्क होगा, स्टॉक में कुछ मोमेंटम दिखेगा या नहीं, वापस से मार्केट डाउन तो नहीं चला जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके मन में आ रहे होंगे, इसलिए मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करने के पहले आप सभी से कहना चाहूँगी कि जिन्होंने भी वीडियो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरा चैनल, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें। इसी के साथ ही आज का वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आप देख पा रहे होंगे निफ्टी फिफ्टी, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि मार्केट में जो डाउन फ्लो हुआ उसके कारण हम चार्ट भी देख रहे हैं। कुछ इस तरीके से चार्ट ने मोमेंटम किया एंड ओवरऑल डाउन ही मूवमेंट है। इसको हम मोमेंटम नहीं कह सकते, ये क्रैश मार्केट है और MARKET CRASH होने पे सारे स्टॉक भी डाउन हो जाते हैं। कुछ स्टॉक में हमको तेज़ी देखने के लिए मिलती है, कुछ स्टॉक एकदम से नीचे आ जाते हैं। तो आपने कुछ स्टॉक्स में आज देखा होगा एकदम से डाउन फ्लो, मतलब जो स्टॉक्स प्री ओपनिंग मार्केट में पॉजिटिव थे, उनका ग्राफ ग्रीन था, वही एकदम से डाउन आ गए। तो ऐसा आज काफ़ी सारे स्टॉक में देखने के लिए मिला है। तो मैं आ, आपसे बोलना चाहूँगी कि जो वीडियो मैंने ये वीडियो जो बनाया हुआ है मैंने, आपसे कुछ ऐसी तीन चार टिप्स दूंगी आपको, ताकि आप पहचान सके कि जिन स्टॉक पे हम वर्क कर रहे हैं वो डेफिनेटली हमारे लिए सही रहेंगे कि नहीं। तो हम एक पैराग्राफ से या एक कहें टिप स्टेप बाय स्टेप देखेंगे तो हमको ज़्यादा क्लियर होंगे। First step, second and third and fourth. तो फर्स्ट हमारी क्या रहेगी, तो फर्स्ट मैं आपको बता दूं, मैं आपको ऐसे ही वर्बली समझाऊंगी, कुछ स्क्रीन के ऊपर ये चीज़ें नहीं दिखाऊंगी कि मैं किन बातों के लिए बोल रही हूँ, आप खुद ही चेकआउट करेंगे। बिकॉज रिटेल इन्वेस्टर इतना ज़्यादा नहीं करता कि मैं जो बोल रही हूँ वही आप सर्च करके देखें, बट डेफिनेटली आपको सर्च करना चाहिए, क्योंकि मैं ये जो वीडियो बनाती हूँ अपने एनालाइज न्यूज़ के एनालाइज के बेस पे बनाती हूँ। बट अगर हम इन्वेस्टर हैं, मतलब आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको भी ज़रूरी हो जाता है सारी चीज़ें चेकआउट करना। तो मैं आपको बता दूं कि जिन स्टॉक में हमको तेज़ी देखने के लिए मिली तो हम कैसे चेकआउट कर सकते हैं कि हम किस स्टॉक में वर्क करें। तो सबसे पहली चीज़ है, अभी आप एनएसई की वेबसाइट पे जाके चेक करेंगे तो आपको चीज़ें दिखाई देंगी, कुछ स्टॉक दिखाई देंगे जो इंक्लूडेड हुए हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में, निफ्टी फिफ्टी में, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में। इनमें कुछ इंक्लूड हुए हैं और कुछ बाहर हुए हैं। तो आप देख पाएंगे उनमें कि कौन से स्टॉक इंक्लूड हुए हैं, जिनमें परफॉर्मेंस कैसा है, तो उनकी क्या-क्या चीज़ें आपको चेक करनी है, बैलेंस शीट चेक करना है, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट हर स्टॉक के लिए सही रहती है। तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा कंपलसरी फर्स्ट स्टेप हो जाएगी। एनएसई की वेबसाइट पे जाके आपको सेकंड वाली लिंक पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक पीडीएफ दिखाई देगी, वहाँ से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद हमको चेकआउट करना है। अभी हमारे पास दो दिन का समय है, सैटरडे संडे और आज भी हम फ्री हैं, फ्राइडे है। तो आप दो दिन मार्केट में सारी चीज़ें एनालाइज कर लेंगे ताकि हम मंडे मार्केट में एक अच्छा वर्क कर सकें। डेफिनेटली इतना टाइम आप खुद निकाल लेंगे बिकॉज़ हमारा पैसा लगा हुआ होता है, तो हम इतना कष्ट तो कर ही सकते हैं दोस्तों। तो मैं आप सभी से कहना चाहूँगी पहले वो लिस्ट चेक कर लीजिए कौन सा जो है। अभी मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, उसमें एक गेल इंडिया जो है उसको बाहर किया गया है। तो ऐसे ही बहुत सारे स्टॉक हैं जिनको लिस्ट में शामिल किया है। और अगर निफ्टी की बात करूं, कुछ को निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में इंक्लूड किया है और किसी किसी को निफ्टी फाइव हंड्रेड में किया है। तो उन स्टॉक की लिस्ट वहाँ पे दी गई हुई है। ये हमारी फर्स्ट स्टेप रहेगी कि वहाँ जाके आपको चेकआउट करने चेकआउट करना है। दो दिन के अंदर वो लिस्ट चेक करके आपको फिल्ट्रेशन करना है, वो आपका काम है, ठीक है। अगर हम सेकंड स्टेप की ओर जाएं तो हमारी सेकंड स्टेप क्या रहेगी वो अब मैं आपको बता जी हाँ, सेकंड हमारी जो स्टेप है वो रहेगी रिजल्ट से। रिजल्ट से मेरा क्या मतलब है दोस्तों, रिजल्ट से मतलब मेरा कोई परीक्षा के रिजल्ट से बिल्कुल भी नहीं है, कोई एग्ज़ाम वगैरह यहाँ चल नहीं रहा है। तो मेरा रिजल्ट से मतलब मेरा क्यू थ्री के रिजल्ट्स हैं। क्यू थ्री के रिजल्ट्स जो भी हो कंपनी के, बट हम लोगों को चेक करना है ईयर वाइज। ईयर वाइज भी कंपनी का परफॉर्मेंस क्या सही रहा है ईयर वाइज अगर कंपनी का परफॉर्मेंस सही रहा है तो डेफिनेटली कंपनी वर्क करने लायक है। तो आपको ये सारी चीज़ें भी चेक करनी है। फर्स्ट स्टेप मैं बता चुकी हूँ आपको। सेकंड स्टेप हमारी यही रहेगी कि आपको रिजल्ट्स चेकआउट करने हैं जाके क्वार्टर थ्री के, जिन भी हम स्टॉक को लेके चल रहे हैं वो कुछ भी हो सकता है। मैं यहाँ स्टॉक के लिए रिकमेंड नहीं करूँगी, स्टॉक के बारे में नहीं बताऊँगी। मैं आपको चार ऐसी चीज़ें बताऊँगी जिनसे आप चेक करके जो भी स्टॉक ले रहे हैं आप, क्योंकि अभी जो मार्केट चल रहा है वो डाउन फ्लो में है, क्रैश मार्केट है, आगे क्या होने वाला है नहीं जानते हम। इसलिए मैं आपको चार स्टेप बताऊंगी जिनसे आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपको आगे के मार्केट में क्या देखने के लिए मिलेगा, स्टॉक में तेज़ी देखने के लिए। तो हमको अगर एक मजबूत बैलेंस शीट या मजबूत चीज़ अगर हमको मिल जाती है, उसकी कंपनी की सारी डिटेल हम चेकआउट कर लेते हैं, तो ऑब्वियसली अगर सारी चीज़ें सही होंगी तो कंपनी आगे बढ़ेगी। भले ही मार्केट में भी कितनी भी क्राइसिस आ जाए, मार्केट कितना भी क्रैश हो जाए, अभी डाउन मोमेंटम में आ जाएगा, कुछ ही पॉइंट गिरेगा, बट डेफिनेटली आगे के लिए लॉन्ग टर्म के लिए वो वर्क ज़रूर करेगा। अगर हम थर्ड स्टेप की बात करें, जी हाँ दोस्तों, थर्ड हमारी जो स्टेप रहने वाली है वो डेब्ट फ्री। हमको सबसे पहले यही देखना है कि जो स्टॉक पे हम वर्क कर रहे हैं वो डेब्ट फ्री है कि नहीं, उसमें रिस्क कितना है, रिस्क आगे हो सकता है या नहीं। देखिए ओवरऑल मार्केट, पूरे मार्केट में ही रिस्क रहता है, ये चीज़ मान के चलिए, बट जिन स्टॉक पे हम वर्क कर रहे हैं उसकी एक बैलेंस शीट स्ट्रॉन्ग है। क्यू थ्री के रिजल्ट्स में देखेंगे कि वो स्टॉक में क्या वर्क हुआ है, ईयरली, क्वार्टरली, हर टाइप से अगर हम उसको जज करेंगे, चेकआउट करेंगे तो हमको मालूम चल जाएगा स्टॉक की कंडीशन आगे क्या रही है। मार्केट फिर कितना भी गिर जाए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिकॉज़ एक अगर स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट रहेगी, कंपनी में कोई कर्जा नहीं होगा जिस कंपनी में हम वर्क कर रहे हैं, तो डेफिनेटली वहाँ पे हमको मार्केट के मूवमेंट से फ़र्क नहीं पड़ेगा। वहाँ पे हमारा एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई देगा, एक रिटर्न की हमको उम्मीद रहेगी। मार्केट में डाउन फ्लो भी आता है, अप फ्लो भी आता है, तो मार्केट है वो तो मूवमेंट करेगा ही, क्योंकि अमेरिकी मार्केट से ही हमारा इंडियन मार्केट वर्क करता है। डेफिनेटली वहाँ पे अगर बिकवाली चलेगी तो हमारे यहाँ थोड़ा सा डाउन मूवमेंट आएगा, बट आज जो मोमेंटम आया वो काफ़ी डाउन था, वो मार्केट को हिला देने वाला था और काफ़ी इन्वेस्टर हिले भी, और इसका फ़र्क रिटेल इन्वेस्टर्स को ज़्यादा पड़ता है। इसलिए मैं बार-बार कह रही हूँ कि आप ये चार चीज़ें जो हैं अगर हम चेकआउट कर लेते हैं तो डेफिनेटली हम जिन कंपनियों में वर्क करेंगे वहाँ से हमको एक प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए मिलेगी, आगे के लिए हम चिंता मुक्त हो जाएंगे। अब हम फोर्थ पॉइंट पे नज़र डालते हैं, फोर्थ पॉइंट और हमारा आखिरी पॉइंट रहेगा। जी हाँ दोस्तों, लास्ट मेरा फोर्थ स्टेप क्या रहेगा वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो मेरा फोर्थ स्टेप ये रहेगा कि आपको ये चीज़ चेकआउट करनी है कि यहाँ पे जो डिलीवरी हुई है वो डिलीवरी जिस भी स्टॉक पे हम वर्क कर रहे हैं वो कितने परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है। तो यहाँ पे हमने जो स्टॉक एग्जांपल के लिए रखा है, एसबीआई का स्टॉक है ये, तो ये एग्जांपल के लिए था कि इसमें आप thirty three point thirty three percent की डिलीवरी देख पा रहे होंगे, तैंतीस परसेंट की यहाँ पे हम डिलीवरी देख पा रहे हैं। तो ये चीज़ भी हमको चेकआउट करनी है कि डिलीवरी कितनी दे रहा है स्टॉक। देन नेक्स्ट चीज़ एक और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बावन वीक का हाई, इसमें हमको जिस स्टॉक में वर्क करना है हम उसको ये भी चेकआउट करेंगे कि ये बावन वीक का हाई कितना बनाया। यहाँ पे इसने 427 के आसपास बनाया और ये ज़्यादा पुराना हाई नहीं देख रहे हैं हम, ये 18 फेब, अभी भी फरवरी का महीना चल रहा है, आज 26 तारीख है, तो हम ज़्यादा पुराना नहीं देखेंगे, अभी का ही देखेंगे। तो आपको और भी देखना है, ओवरऑल वीक का हाई भी देखना है। ऐसा नहीं है कि आपको बावन वीक के हाई से ही मतलब है, इससे भी हमको मतलब है कहीं ना कहीं, और ओवरऑल मार्केट के हाई से भी मतलब है, वो भी हम देख लेते हैं। आपको चेकआउट करना है कि मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में इसका हाई कैसा रहा। अगर हम यहाँ बात करें तो आप ये देख पा रहे हो ये ओवरऑल हाई होता है। अगर हम चेक करेंगे तो ये हमको ओवरऑल हाई दिख रहा है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये हाई आगे भी हाई बनाएगा। ये देख रहे हैं, ये हमारे हाई कहलाते हैं। ओवरऑल हाई की अगर हम बात करें तो आगे मार्केट वर्क करेगा नहीं, ये कंपनी की बैलेंस शीट और कंपनी की मजबूती, कंपनी के ऊपर कोई कर्जा तो नहीं है, इन सब चीज़ों को अगर हम चेक करते हैं तो डेफिनेटली हमको मालूम चलता है कि कंपनी एक बॉन्ड है, कंपनी का एक रेपुटेशन है, कंपनी की सारी चीज़ें लीगली हैं। सारी चीज़ें अगर हम देखते हैं तो डेफिनेटली हमको स्टॉक में आगे के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हम बेझिझक उसमें वर्क कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये चार जो स्टेप मैंने आपको बताई हैं वो अगर आप स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखेंगे तो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा कि हमारे लिए जो चार स्टेप हैं काफ़ी इम्पोर्टेंट होंगी और एक इम्पोर्टेंट रोल भी प्ले करेंगी। तो डेफिनेटली अगर आप ऐसे वर्क करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा एक हेल्प हो सकेगी। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप सभी से कहना चाहूँगी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, जो बिगनर्स हैं, उनको भी काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। वीडियो के पर्पस मेरा सिर्फ अपने एजुकेशन के पर्पस से बनाती हूँ वीडियो। देन अब वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। आप सभी को good night, bye bye, thank you so much.